मुख्यमंत्री की घोषणाओं पर कैबिनेट ने लगाई मुहर। दस लाख कर्मियों का मंगल, ढाई लाख सुविधा कर्मियों का बढ़ेगा वेतन। साढ़े सात लाख कर्मचारियों को सरकार ने दी चार प्रतिशत महँगाई भत्ते की वृद्धि की सौगात। अगस्त के वेतन में होगा नौ सौ से पैंसठ सौ रुपये वेतन लाभ। सुविधा कर्मियों को नियमित कर्मियों की तरह मिलेंगी सुविधाएँ। प्रदेश के करीब दस लाख कर्मचारियों के लिए मंगलवार का दिन मंगलमय रहा दोस्तों। shivraj chauhan कैबिनेट ने करीब साढ़े सात लाख नियमित कर्मचारियों का महँगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ाकर बयालीस प्रतिशत कर दिया। नई सुविधा नीति को स्वीकृति देते हुए करीब ढाई लाख सुविधा कर्मचारियों को सौ प्रतिशत वेतन देने के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी। अभी इन्हें समकक्ष नियमित कर्मचारी के मुकाबले नब्बे प्रतिशत वेतन दिया जाता था। मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan ने अलग अलग स्थानों पर दोनों घोषणाएँ की थी। वेतन में दस प्रतिशत की वृद्धि होने से सुविधा कर्मचारियों को साढ़े सात सौ से साढ़े सात सौ से दस हज़ार रुपये तक का मासिक लाभ होगा। इसके अलावा कैबिनेट ने प्रदेश की सड़कों, फ्लाईओवर के निर्माण के लिए अठारह सौ इक्यासी करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। महँगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ाने से नियमित कर्मचारियों को प्रति माह नौ सौ से पैंसठ सौ रुपये का लाभ होगा। उन्हें तीन समान किस्तों में जनवरी से जून तक की एरियर राशि का भुगतान किया जाएगा। साथ ही निवाड़ी में दो जिला कार्यालयों के लिए उन्नीस पद की स्वीकृति दी गई। सुविधा कर्मियों को लाभ होगा। दीन दयाल ग्राम ज्योति योजना को मंजूरी, निर्माण को मिली स्वीकृति। लाडली बहना योजना के प्रावधानों में संशोधन होगा। कैबिनेट ने लाडली बहना योजना में संशोधित प्रावधानों को भी स्वीकृति दी है। एक जनवरी की स्थिति में 21 वर्ष पूर्ण करने वाली महिलाओं को भी योजना का लाभ मिलेगा। अभी तक न्यूनतम आयु सीमा तेईस वर्ष थी। जिनके परिवार के सदस्यों के नाम से ट्रैक्टर होगा वे भी पात्र होंगी। जिन परिवार के सदस्यों के नाम से ट्रैक्टर होगा वे भी इसमें पात्र होंगी। समयमान वेतनमान भी मिलेगा। जिन कर्मचारियों ने जुलाई 2023 को 35 वर्ष की शासकीय सेवा पूरी कर ली है उन्हें चतुर्थ समयमान वेतन मान देने का निर्णय भी कैबिनेट ने किया है। इससे कर्मचारियों को दो हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये का लाभ मिलेगा।